चिकन मंदी बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन का काम करेंगे जिसके लिए जो अज़ा हमें चाहिए हैं वो हैं 1 होल चिकन, 5 खाने के चम्चे लीमो का रस, 1 चौथाई कब विनिगर, 1 चम्ची काली मर्च पाउडर, आदी चम्ची नमग, एक खाने का चम्चा सफेज जीरा और वन थर्ड कप दही सबसे पहले हम होल चिकन में पांच खाने के चम्चे लेमन जूस डालेंगे फिर एक चौथाई कप विनिगर एक चम्ची काली मर्च पाउडर आदी चम्ची नमक एक खाने का चम्चा पिसावा जीरा और वन थर्ड कप दही मिला के इसको ओवरनाइट के लिए मैरिनेट कर लेंगे अगले दिन इसको प्री हीटेड आवन में दो घंटे के लिए वाने की डिग्रीज पे बेक कर लेंगे दूसरी तरफ टावल बनाने के लिए हमें चाहिए दो प्याज, एक कप ओयल, एक खाने का चम्चा लसन पेस्ट, एक खाने का चम्चा अध्रपेस्ट, एक खाने का चम्चा हल्दी, छे लॉम, दो बड़ी एलाईची, एक चम्ची साबुत काली मर्च, एक खाने का चम्चा सफेज जीरा, एक लीटर पानी, देर चम्ची लाल दाइ चमची नमक, तीन धार चीनी और तीन कप चावल, जबसे पहले हम दो बारीक कटीवी प्यास को एक कप ओयल में तल लेंगे, इसमें एक खाने का चमचा लस्तन पेस्ट, एक खाने का चमचा अध्रब पेस्ट, एक खाने का चमचा हल्दी, छे लॉंग, दो बड़ी लाइची, एक चमची साबुत काली मर्च, एक खाने का चमचा सफेब जीरा, एक लीटर पानी, देर चमची लाल मर्च पाउडर, धाई चमची नमक, और तीन दार चीनी मिला के मिक्स कर लेंगे और दस मिनट के लिए पका लेंगे, दस मिनट के बाद इसमें तीन कप धुलेवे चावर में ला लेंगे, और तीस मिनट के लिए पका लेंगे, अब बेक हुए वे चिकन को चावरों पर डाल देंगे, एजी कुकिंग को सबस्प्राइब जरूर कीजेगा,